हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Crazy Crypto MINTOO में। आपके लिए पॉजिटिव न्यूज, गुड न्यूज, लेकिन उसके साथ एक बहुत बड़ा धमाका भी है जो पीछे होगा, वो आप बैड न्यूज समझ सकते हैं। तो गुड न्यूज जो है वो है कि आपका जो bnb chain जो हैक हुई थी, कुल मिला के जो bnb chain के जिसके साथ जो ब्रिज था वो जो हैक हुआ था वो सब सॉर्ट आउट हो गया मामला, और जो होगा बाद में होगा। लेकिन फिलहाल जो bnb chain को स्टॉप कर दिया गया था उसको दोबारा से ओपन कर दिया है, यानी चालू है। आप डिपॉजिट विड्रॉ ट्रेडिंग जो करना चाहें कर सकते हैं। तो ये तो है एक गुड न्यूज। दूसरी है shiba inu से कि shiba inu में देखिए विश्वास वेल्स का कैसे बढ़ा और कितने टोकन्स उन्होंने अपने वॉलेट में डाले, चलिए ये बताते हैं। लेकिन जो सबसे बड़ा धमाका वो ये है, सीजे binance क्या झूठ बोल रहा है, क्या आपके साथ गेम खेल रहा है? ये एक नई चीज निकल के आई है और कम्युनिटी ने ही निकाली है, जो शायद अब तक हम लोग किसी गलतफहमी में थे। हो सकता है मैं गलत हूं, लेकिन कम्युनिटी तो गलत नहीं हो सकती ना। चलिए वन बाय वन बात करते हैं, लेकिन वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आपको जरा सा भी हेल्पफुल लगे तो लाइक मेरा हक बनता है, सब्सक्राइब करना आपका काम है। अगर आपको चैनल रेगुलर देखना है तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल बटन भी जरूर प्रेस कीजिए, जिससे कि नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। बात करते हैं bnb chain की, जो आज पूरे दिन चर्चा में रहा, बहुत ज़्यादा टेंशन भी रही लोगों को, ये सब क्या हो गया, ऐसे कैसे हो गया, जो हुआ जैसा हुआ हो गया। लेकिन आपके लिए दिन ढलते ढलते एक गुड न्यूज ये आ गई कि bnb chain अभी चालू है, कोई दिक्कत नहीं है, आपका फंड सेफ है, कोई दिक्कत नहीं है। मेन चीज है फंड का सेफ होना, bnb chain अपनी ऐसी तैसी कराए। मेन चीज है कि हमारा पैसा सेफ है या नहीं है। जो मैंने एक शब्द इस्तेमाल किया कि bnb chain अपनी ऐसी तैसी कराए, इसका भांडा मैं बाद में फोड़ूंगा, मैं जो कह रहा हूं उसको प्रूव भी करूंगा। तो मेन चीज है, हम जो यहां कह रहे हैं वो कह रहे हैं हमारा फंड जो है सेफ है, हम मेन चीज यहां पर है। तो कुल मिला के गुड न्यूज ये है कि bnb chain सेफ है अभी, और हमारा फंड भी उसके हिसाब से सेफ है। जो हुआ वो सीजे अपने आप भुगतेगा, क्योंकि जैसा करेगा वैसा भरना भी पड़ेगा। दूसरी बात ये तो हो गया ये। अब आ जाते हैं हम एक दूसरी अपडेट थी, वो थी shiba inu से। shiba inu में देखिए अभी इटर्निटी गेम चालू हुआ, ठीक है, अच्छा खासा चल रहा है, क्योंकि स्टार्टिंग में सबकी हाइप होती है तो उसकी भी है, तो अभी ठीक चल रहा है मामला, ठीक है। कितनी बर्निंग हुई है ये तो बाद में पता चलेगा, क्यों अभी पहले देखा जाए कि कितना क्या हुआ है वो बाद में निकल के आएगा। लेकिन यहां कुछ देखिए ना, वेल्स की पॉजिटिविटी, यानी वेल्स का इस पर विश्वास बढ़ा। वेल ने बहुत बड़ी क्वांटिटी में 1.72 ट्रिलियन कॉइन्स को जो है होबी ग्लोबल एक्सचेंज पर भेजा था। अब देखिए कोई भी वॉलेट से माल जब एक्सचेंज में जाता है तो 90% यही होता है कि ये कहीं ना कहीं सेल होगा।
देखिए वॉलेट में जब तक है तब तक तो ये कंफर्म है कि वो सुरक्षित है, सेल के लिए नहीं आया है, साइड में पड़ा हुआ है। लेकिन वॉलेट से जब एक्सचेंज में आता है तो समझ जाइए कहीं ना कहीं गड़बड़ है, ये झटका मारेगा। लेकिन एक्सचेंज में माल आया, वहां पड़ा रहा, उसके बाद फिर से उस वेल ने अपना पूरा का पूरा माल यानी कि 1.72 ट्रिलियन shiba inu दोबारा से अपने वॉलेट में भेज दिए। इसका मतलब वो माल सेल नहीं हुआ, यानी कहीं ना कहीं उसको ये लगा था कि शायद कुछ डंप मामला होगा, मार्केट जिस तरीके से गिर रही थी, तो इस वजह से उसने ये सब किया था shiba inu के। अब मैंने कहा कि ये क्या binance यानी कि सीजे binance और binance ये सब मिलके क्या कोई गेम खेल रहे हैं क्या? binance चेन अभी तक आप क्या समझते थे कि ये डिसेंट्रलाइज है? हम लोग तो यही समझते थे भाई, मुझे लगता है कि 90% लोग यही समझते थे कि ये चेन जो है डिसेंट्रलाइज है, और डिसेंट्रलाइज सिस्टम में कोई भी चीज पकड़ नहीं जाती भाई। सेंट्रलाइज में तो सब कुछ हो जाता है, लेकिन डिसेंट्रलाइज सिस्टम में जब हम होते हैं तो वहां कोई चीज ट्रैक नहीं की जाती, हमको यही तो पता है। लेकिन यहां एक चीज निकल के आई बाहर, जो ये ब्रिज हैक हुआ उसके बाद ट्वीट पे ट्वीट सबने किए। यहां पर एक ट्वीट आया बीएनबी बीएससी चेन की तरफ से कि हमारे वैलिडेटर्स ने और कम्युनिटी ने मिलके उसको फ्रीज कर दिया, जो फंड जो हमारा एक तरह से चोरी हुआ था उसको फ्रीज कर दिया। तो आप एक चीज यहां सोचने वाली बात है कि जो चीज डिसेंट्रलाइज है उसमें आप कैसे किसी को ट्रैक करके और फ्रीज कर सकते हैं, सोचने वाली बात है यहां पर। देखिए सेंट्रलाइज सिस्टम में तो सब पता होता है कि कौन सी चीज कहां गई किधर गई, लेकिन डिसेंट्रलाइज सिस्टम में आपने उसको कैसे फ्रीज किया। इसका मतलब यह है कि bnb chain हमारी सेंट्रलाइज डिसेंट्रलाइज चेन नहीं है। यहां भी सीजे binance या तो झूठ बोल के सबको बेवकूफ बना रहा है, या binance जो भी है ये सब है तो एक ही, कि ये हमको क्या बेवकूफ बना रहे हैं कि ये bnb chain इसका मतलब डिसेंट्रलाइज है ही नहीं। क्योंकि डिसेंट्रलाइज का मतलब ये होता है कि आप किसी भी वॉलेट को फ्रीज नहीं कर सकते। और फिर अगर आपका डिसेंट्रलाइज है तो इसमें आज ये वैलिडेटर्स कहां से आ गए, जो भी आपके 8 10 12 जो भी हैं, आप इनका ट्वीट देखिए, उसमें है कि हमारे वैलिडेटर्स ने और कम्युनिटी ने मिलकर इनको जो है फ्रीज कर दिया। फिर अब ये वैलिडेटर कहां से पैदा हो गए? तो ये सब क्या है, यानी आपने जो किया था उसके पीछे की ये नई कहानी और निकल आई। अब तो ऐसा लगता है ये फ्रिज ब्रिज जो हैक वैक हुआ था कुछ नहीं हुआ, ये सब इनका ड्रामा था। क्योंकि आप फ्रीज कर सकते हैं, इसका मतलब यह है कि वो डिसेंट्रलाइज चीज है ही नहीं। डिसेंट्रलाइज सिस्टम में आप ये चीजें नहीं कर सकते, वहां आप किसी को ट्रैक नहीं कर सकते, वहां आप किसी को फ्रीज नहीं कर सकते। तो आपने ये जो वॉलेट था उसको फ्रीज कैसे किया? कौन सा आपके पास वो मैकेनिज्म था जिसके वजह आपने वो डिसेंट्रलाइज होते हुए और उसको फ्रीज कर दिया? तो कहीं ना कहीं ये भी एक कुछ घालमेल चल रहा है।
इनके ट्वीट्स ही इस चीज़ को साबित करते हैं भाई। देखिए मैं नहीं कह रहा इस चीज़ को, इनके जो ट्वीट्स हैं वो मैं आपको दे रहा हूं, आप उनको पढ़ लीजिए, उन्हीं से आपको ये चीज़ें क्लियर हो जाएंगी कि bnb chain हमारी डिसेंट्रलाइज है ही नहीं। क्योंकि डिसेंट्रलाइज सिस्टम में मैंने आपसे कहा ना कि आप जो है किसी को फ्रीज नहीं कर सकते, क्योंकि आप ट्रैक ही नहीं कर सकते तो फ्रीज कैसे करोगे? आप ट्रैक कर सकते हो, इसका मतलब आप डिसेंट्रलाइज सिस्टम में हो ही नहीं। और bnb chain को तो अब तक हम यही समझ रहे थे कि ये डिसेंट्रलाइज चेन है, तो कहीं ना कहीं आज ये कि झूठ और शायद निकल के सामने आ गया। अब तो बीएनबी पर ही एक, एक क्वेश्चन मार्क लग गया, भाई क्या हो आप, सेंट्रलाइज हो या डिसेंट्रलाइज हो, ये सबके लिए क्वेश्चन खड़ा हो गया। वो देखिए, एक हम विश्वास करते हैं binance सबसे बड़ा एक्सचेंज है, वो एक अलग चीज है, क्योंकि बहुत से ज्ञानी लोग ये भी कहेंगे ना, तो मैं कहता हूं वो एक अलग चीज है। हम फैक्ट्स को भी देखते हैं ना कि फैक्ट क्या है आखिर, तो ये सब क्या है। तो ये एक नई कहते हैं binance पर, सीजे binance पर, bnb chain पर एक ये नई चीज और खड़ी हो गई कि अगर आप डिसेंट्रलाइज थे तो आपने उसको फ्रीज कैसे किया, इसका जवाब दो। और कम्युनिटी ने पूछा है, देखिए कितने ट्वीट्स आए हैं इस बात पे, और इस बात को हमारे यूट्यूबर कोई नहीं कहना चाहता, क्योंकि सच बोलने की हिम्मत चाहिए, जिगरा चाहिए, वो शायद नहीं है। <laughs> व्यूज के आगे सब हार जाते हैं, और मैं आपको ऐसे ही सच बताता रहूंगा। देखिए तो ये है साहब एक नई कहानी जो bnb chain के साथ जुड़ गई। तो साहब देखिए अब डिसाइड आपको करना है क्या है क्या नहीं है। देखिए मेरा काम था आपको सच बताना जो मार्केट में आज हुआ। देखिए बहुत से लोगों को सच सुनना पसंद नहीं है, वो कहते हैं अरे सर आप नेगेटिव चीज़ बताते हो। भाई नेगेटिव और पॉजिटिव मैं दोनों चीज़ें बताता हूँ, अच्छा होता है तो वो भी बताता हूँ और बुरा होता है तो वो भी बताता हूँ। आपको बुरा सुनना ही नहीं है तो ये कमजोरी आपकी है, मेरी नहीं है। मैं तो इतनी हिम्मत रखता हूँ कि मैं सच भी बोलूँगा और जो कुछ उसके अंदर काला है वो भी आपको बताऊंगा। तो काला सफेद मैं तो दोनों चीजें बताता हूं, हिम्मत आपके अंदर नहीं है सच सुनने की। जो लोग ये कमेंट करते हैं अरे सर नेगेटिव न्यूज देते हो, तो भाई वो कमजोरी आपकी है, मेरी नहीं, कि आप सच सुनना ही नहीं चाहते या सच आप जानना नहीं चाहते, धोखे में रहना चाहते हो, तो भाई वो कमजोरी आपकी है, मेरी नहीं है। मैं तो आपको सच और झूठ जैसा भी है जो मार्केट में चल रहा है वो आपको जो सही होगा उसमें से निकाल के आपके सामने रख दूंगा। मानना है तो मानो, नहीं मानना तो वो आपकी मर्जी है। binance के साथ एक ये नई चीज और आज जुड़ गई, तो लगता है कहीं ना कहीं कोई गेम प्लान शायद प्रिपेयर हो रहा हो। खैर जो भी है डिसाइड आप कीजिए। देखिए मनी आपका है, पैसा आपका है, इन्वेस्ट आपको करना है, कुछ डिसीजन आप भी ले सकते हैं। मेरा काम है आपको कुछ सही चीज़ें आपके सामने रखना। तो चलिए फिर मिलते हैं, नमस्कार।